बड़ी खबर का विदेशी बजारों में गिरावट के रुक के बीच बीच बीते सब्तवार देशबर के तेल तिलहन बजारों में सरसो सोया बीन मुफली सीपी ओ सहीद लगबग सभी तेल तिलहनों के भाव हानी दर्शाती हुए बंद हुए हैं बजार सूत्रों ने कहा है कि बीते सब्ता विदेशी कारूबार में मंदी का रुक था और आयाती तेलों के दाम आस्मान चू रहे थे इनके मुकाबले देशी तेल सस्ते हैं सोया बीन डिगा मौसीबियों और पामुलियन के महंगे होने के साथ इन तेलों के लिवाल कम हुए हैं सरसो तेल के दाम में 75-100 रुपे प्रती टन की गिरावट भी आई है अयाती तेल महंगा होने के बाद इनकी जगे उबोकता सरसो मुंगफली बिनौला की अधिक खपत कर रहे हैं नई फसल की मंडियों में आवक भी बड़ी है इन तत्यों के मदे नजर विदेशों में गिरावट का असर स्थान ये तेल तिलहन कीमतों पर भी दिखा है और समिक्षदीन सपताहंत में तेल तिलहनों के भाव हानी दरसा आते हुए बंध हुए हैं पुली के कारण पिछले 2-3 दिन में मंडियों में सरसों की आवक घट कर 6-6.5 लाग बोरी रहे गई है जो इससे कुछ दिन पहले ही लगबग 15-16 लाग बोरी की बीच रही थी सूत्रों ने कहा कि मंडियों के खुलने के बाद आगे के रुक का पता लगेगा वहीं पिछले 2-3 साल के दोरां किसानों को अपने तिलहन फसल का अच्छा दाम मिलने से तिलहन की पैदावार बढ़ी है और इस बार सरसों की अच्छी पैदावार भी हुई है उपच बढ़ने के साथ सार सरसों से तेल प्रती का स्तर भी बढ़ा है पिछले सार सरसों से तेल प्राप्ती का जो स्तर है वो 49-49.5 प्रतीशत था जो इस बार बढ़का लगबग 42-44 प्रतीशत हो गया है सरकार किसानों की आमदर्नी बढ़ा दे और किसानों को प्रोच सहन देती है तो वे अपने आप पैदावार बढ़ा देंगे तेल तिलहन उत्पादन बढ़ने से देश आत्म निर्भर होगा और विदेश मुद्रा की बचछत भी होगी जिससे सकल घरेलों उत्पाद और र बड़ी खबरों के लिए आप बने रहें मार्के टाइम्स टीवी के सार मुझे दीजे इजाज़त तमस्कार चाहे कपड़े हो ग्रोसरीज हो दवाईया हो या हो कोई भी घर का अन्यस समान और आपको चाहिए हो इंस्टेंट डिलिवरी अभी डाउनलूड करिए बिग बि बिलिस एप पहुचाएगा सारा समान 10 मिनट में बिग बिलिस एप है खुशियों की अपनी दुकार